हे गाईज वैलकम टू दा चैनल कैसे हूँ आप सभी तो गाईज कुछ समय पहले मैंने एक सोर्ट वीडियो अपलोड की थी उसमें मैंने बताया था कि आप इंटरनेट की स्पीड को कैसे बढ़ा सकते हो तो उस वीडियो पे काफी अच्छा रिस्पोंस आया है जिन लोगों उसे ट्राइ किया था उन लोगों के कमेंट आ रहे थी कि भाई जो इंटरनेट की स्पीड है वो बढ़ रही है तो इसलिए मैंने सोचा कि इसके बारे में एक डिटेल में वीडियो क्यों ना बना दी जाए जिसमें कि मैं आपको डिटेल में बता दूँ कि यह वाली जो ट् स्पीड डैफिनेटली बढ़ जाएगी क्योंकि इस वाली ट्रिक को मैंने खुद भी परसनली ट्राइ किया है जो मेरी इंटरनेट की स्पीड वो डैफिनेटली बढ़ी है यानि कि अगर आपकी इंटरनेट की स्पीड एक MBK अरांड आ तो इस वाली ट्रिक को यूज करके जो आपके इंटरनेट की स्पीड है वो 7-8 MBK आराउंड हो जाएगी और इससे पहले जो मैंने एक सोल्ट वीडियो अप्लोड की थी उसमें भी मैंने इसके बारे में बताया था कि आप इंटरनेट की स्पीड को कैसे बढ़ा सकते हो तो उस पे भी बहुत सारे लोगों के कमे आल नोटिफिकेशन है उसे भी दबा दीजिए तो चलिए सबसे पहले आपको मोबाइल फोन की सैटिंग्स को ओपन कर लेना है सैटिंग्स को ओपन करने के बाद गाईज यहां पर आपको सिम कार्ड और मोबाइल डाटा का ओप्सन दिखाई दे रहोगा तो आपको इसके वाली सिम कारड में इंटरनेट यूज करता हूं तो मैं सेकंड वाली को स्क्रोल करोगे तो आपके सामने एक्सेस पॉइंट नेम वाला उप्सन आजाएगा तो आपको इसके उपर क्लिक करने के बाद गाईज आप जिस भी सिम कारड में इंटरनेट यूज करते हो फिर चा से कोई एप्यान लगाने के आपको need नहीं है तो इतना करने के बाद guys आपको play store को open कर लेना है play store पे से guys आपको दो applications को download करना है, पहले वाली application है DNS scanner, इस वाली application का size 11 MBK round है, तो छोटी सी application है, दूसरी application है speed test, इस वाली application का size 10 MBK round है तो DNS को change करने से पहले मैं आपको जो normally internet की speed है वो दिखा देता हूँ, यानि कि जो अभी normally smartphone में internet की speed चल रही है वो कितनी है, तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो download speed है वो कम जादा हो रही है, कुछ तकरीबन 4 MBK round download speed आ रही है तो चलिए guys, हमने जो पहले नंबर पे application डाउनलोड की थी DNS changer उसे open कर लेते हैं इस वाली application के अंदर 10 DNS देखने को मिलते हैं, जैसे Google DNS, Open DNS, Cloud Flare DNS, जैसे और भी बहुत सारे इसके अंदर DNS है, तो जिस भी DNS पे आपको अच्छी speed मिलती है, तो आप उसे select कर सकते हो, तो चलिए guys, अभी मैं आपको किसी DNS के साथ connect करके दिखा देता हूँ, कि जो internet की speed है, वो बढ़ती है, या फिर नहीं, तो सबसे पहले हम open DNS के साथ connect करके देखते हैं, कि जो internet की speed बढ़ती है, या फिर नहीं तो चलिए, अभी हमने connect कर लिया है, तो speed को check करते हैं, तो चलिए speed को check करते हैं, guys, आप यहाँ पे देख सकते हो, कि जो download speed है, वो बढ़ रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो, कि जो download speed है, वो बढ़ कर 8 MB के around हो गई है, और जो upload speed है guys, वो तो कुछ जादा ही बढ़ चुकी है, आप यहाँ पे देख सकते हो, बढ़ती ही जा रही है, यहाँ पे upload speed 28 MB के around हो गई है, और अगर आप इसे normal speed से compare करें, जब हमने किसी भी DNS के साथ connect नहीं किया था, तो normal speed थी, वो 4 MB की download speed थी, और 2 MB की upload speed थी, लेकिन DNS के साथ connect करने वाद आप देख सकते हो, कि जो download speed है, वो बढ़कर 8 MB के हो चुकी है, और जो upload speed है वो तो कुछ जादा ही बढ़ चुकी है, 8 MB की upload speed हो चुकी है, तो यह तो हमने पहले ही server के साथ connect किया था, और अभी भी हमारे पास no servers बाकी है, क्या बता किसी और server पे हमें इससे भी जादा अच्छी speed देखने को मिल जाए, तो चलिए guys किसी और server पे connect करके देखते हैं तो चलिए guys Google के server पे connect करके देखते हैं कि speed बढ़ती है या फिर नहीं, Google के server पे connect करने के बाद guys अगर हम speed करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो download speed है वो तो बढ़ती ही जा रही है जो download speed है वो 9 MB के around हो चुकी है, तो चलिए upload speed को चेक करें तो guys जो upload speed है वो भी कुछ जादा ही बढ़ चुकी है 32 MB के around upload speed हो चुकी है और इतनी जादा speed तब बढ़ी है जब हमने Google के server के साथ connect किया है तो आप देख सकते हो कि जो internet की speed है वो कितनी जादा बढ़ चुकी है आपको भी इसे try करना चाहिए और अगर इसे try करने के बाद आपकी internet की speed बढ़ती है तो आपको इस video के निचे comment करके बताना है और आप किस company की sim card यूज करते हो उसके बारे में भी आप comment में बता सकते हो तो इतना ही थगा इस इस वाली वीडियो में I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को आपने भी तक subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी subscribe कर दीजिए चैनल पर आपको और भी बहुत सारी अच्छी ची वीडियो देखने को मिल जाएगी आप उन्हें भी जाके देख सकते हो Thank you for watching the video क्या है